Hello everyone, so guys आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आज की वीडियो में जो मैं डिस्कस करूंगा BSF का हेड कांस्टेबल ग्रुप सी का एक्सपेक्टेड कट ऑफ। तो सिंपली गाइस कई सारे बंदों का जो है रिक्वेस्ट आया था इसका कट ऑफ बनाने के लिए और डिटेल्स के लिए भी जो है कई सारे बंदों का जो है कमेंट आया था। तो चलते हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहाँ पे देखते हैं कि क्या प्रोसेस है कट ऑफ का और इसमें हम सारा आपको Complete Information के बारे में जो है अपडेट करेंगे। तो सिंपली जो है हम अपनी वेबसाइट को विजिट करते हैं। यहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे ओपन होने के बाद यहाँ पे सिंपली गाइस देख पा रहे हैं कि BSF head constable group C expected cut 2023 अभी जो है Complete Information. इसमें मैं आपको जो है बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। इसमें हम कट ऑफ के बारे में डिस्कस करेंगे, एग्जाम पैटर्न के बारे में डिस्कस करेंगे, Syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे और सिलेक्शन मोड के बारे में डिस्कस करेंगे और वैकेंसी और ओवरव्यू के बारे में। तो कई सारे जो है कमेंट आए थे हमारे वेबसाइट से लेके और यूट्यूब वीडियोस तक, बहुत सारे जो है कमेंट आए थे। तो इसलिए जो है मुझे Complete Information की वीडियो क्रिएट करना पड़ रहा है। तो सिंपली गाइस यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ BSF head constable का जो है एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जा सकता है 2023 में। तो यहाँ पे जनरल में जो है बात करूँ तो 85 से लेकर 95 तक है, अप्रोक्स है एक कट ऑफ। इसमें 5 मार्क्स जो है मिनिमम भी हो सकता है और मैक्सिमम भी हो सकता है। तो मैक्सिमम का तो चांस है नहीं, लेकिन मिनिमम हो सकता है। तो इसको अप्रोक्स में आप लोग लेके चलिएगा। AWS की बात करूँ तो 85 से 95 है। OBC की बात करूँ तो 80 से 90 है और SC की बात करूँ तो 70 से लेके 80 तक है और ST की बात करूँ तो 68 से लेके जो है 78 तक है। गाइस यहाँ पे जो 7 है वो रॉन्ग है। अब फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे आप Selection Process की बात करूँ तो यहाँ पे जो है हमारे पास 28 कमेंट ऐसे आए थे जो इसमें पूछा गया था कि Selection Process क्या है और इसमें जो है हिंदी के लिए कितने WPM की आवश्यकता होती है और इंग्लिश के लिए कितने WPM की आवश्यकता होती है, यानी कि टाइपिंग टेस्ट के लिए पूछा गया था। तो मैं आपको बता दूं इसमें जो है 5 स्टेज होते हैं। रिटन एग्जामिनेशन आपका होगा, फिर आपका फिजिकल होगा, फिजिकल में यही सब आपकी बॉडी का मेजरमेंटिंग वगैरह किया जाएगा। फिर आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में आपको जो होता है हिंदी का 30 WPM है वर्ड पर मिनट और इंग्लिश का 35 WPM है। तो आज कई सारे जो है इससे रिलेटेड कमेंट आए थे, तो इसलिए जो है मुझे इसको मेंशन करना पड़ा। फिर आफ्टर that document verification, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका जो है मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, फिर आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा।
तो इसलिए सबसे जो इम्पोर्टेंट है ये है आपको होता है कि WPM आप लोग अच्छी तरह से अपना स्किल टेस्ट कर लीजिएगा। हिंदी के लिए जो है 30 WPM, English के लिए 35 WPM minimum होना चाहिए। अगर मैं बात करूं जो है एग्जाम पैटर्न के बारे में, तो there are कर 5 tips is the very important for the every one candidate given below. इसमें आपका written test will be consist of a MCQ and there will be the one paper, एक पेपर होगा। आपको टाइमिंग जो है 2 आवर्स का जो है टाइमिंग प्रोवाइड की जाएगी। इसमें आपका जो है कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। इसमें भी कमेंट में पूछा गया था कि BSF head constable में जो है नेगेटिव मार्किंग होता है कि नहीं होता है। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, आप जो है दे सकते हैं। लेकिन गाइस आप लोगों को मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप अगर पेपर देने जा रहे हैं तो पेपर का सारे क्वेश्चन करके आइएगा। ये कभी कभार ऐसा होता है कि आप तुक्का भी मारते हैं तो सही निकल जाता है। तो सिंपली जो है वैसे ही आप लोग करके आइएगा, मिस मत कीजिएगा। हम और कई सारे बंदों का कमेंट में देखते हैं कि बोलते हैं कि सर जो है 100 क्वेश्चन आए थे, मैंने जो 90 अटेम्प्ट किया तो जो है 10 छोड़ दिया। तो 90 का कोई मतलब नहीं होता, आप पूरा करो क्योंकि इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, इसलिए आप पूरा करके आओ। मैं आप लोगों से यही रिकमेंड करूँगा। फिर exam is available in the both English Hindi में कंडक्ट करा जाएगा। यहाँ आप देख पा रहे हैं मैंने जो सब्जेक्ट मेंशन किया है इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज 20 क्वेश्चन आते हैं 20 मार्क्स के, जनरल इंटेलिजेंस 20 क्वेश्चन आएंगे 20 मार्क्स के, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के, और क्लेरिकल एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन आपका 20 मार्क्स से, basic computer knowledge 20 question 20 marks से आएंगे। और नंबर आप अगर क्वेश्चन की बात करूँ तो 100, नंबर ऑफ मार्क्स जो होता है 100 होता है। यहाँ पे जो है मैं वैकेंसी की बात कर लूँ, इसमें कुछ बंदे जो है वैकेंसी के बारे में भी पूछे थे कि कब इसकी वैकेंसी आएगी और कब इसका लास्ट डेट रहेगा। और उसके बाद इसमें भी पूछा गया था कि एक ही क्राइटेरिया क्या रहेगी और इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इसमें आपको मैं सारा इन्फॉर्मेशन दूंगा कि इसमें आप ये भी जान जाओगे कि कौन कौन से पोस्ट आए हैं और फिर आफ्टर that इसमें कौन कौन से जो है एग्ज़ाम होंगे और कौन उसके बाद एग्ज़ाम फी कितना है। तो आप इस वीडियो में सब जान जाएंगे A to Z information. तो यहाँ पे एप्लीकेशन चार्ज की बात करूँ तो यहाँ पे जनरल OBC WS का 100 रुपीज़ रखा गया है, और SC ST and PH का जो है 0 रुपीज़, फीमेल के लिए भी 0 रुपीज़ है। और कोई भी कैटेगरी का फीमेल हो आपका जो है एक भी पैसे पे करना नहीं पड़ेगा। इसमें आपका पेमेंटिंग मोड होता है credit debit net banking through आपका जो है पेमेंटिंग मोड होगा। वैकेंसी पोर्टफोलियो बात करूँ यहाँ पे बहुत कम वैकेंसी देखने को मिल जाएगी, 31 वैकेंसी है यहाँ पे।
इसमें जो होता है ASI के लिए 3 वैकेंसी है। इसमें जो भी एलिजिबिलिटी जो है रिक्वायरमेंट है 10+2 इंटरमीडिएट एग्जाम यानी recognised board India with या डिप्लोमा इन the printing और 7 इयर्स एक्सपीरियंस। कर एज लिमिट जो है 18 से 28 होना चाहिए। फिजिकल स्टैंडर्ड एलिजिबिलिटी जो है हाइट आपका जो है मायने रखता है 168 सेंटीमीटर और चेस्ट 80 से 85 सेंटीमीटर और जो है फीमेल का जो है 157 सेंटीमीटर। मोर डिटेल्स नोटिफिकेशन आप मैं दे दूंगा लिंक, इसको वहां से आप नोटिफिकेशन वगैरह रीडिंग कर लें। फ़ोन तभी फिल करें नोटिफिकेशन रीडिंग करने के बाद ही। I head constable incur and warehouse man के लिए 2 वैकेंसी निकल के आई है। यहाँ पे इसके सारे डिटेल्स वगैरह पढ़ लें कि 10+2 इंटरमीडिएट एग्जाम in any recognise board भी 3 years experience, age limit 18 से 27 ईयर, फिजिकल स्टैंडर्ड एलिजिबिलिटी इसमें मेल का जो है 168 सेंटीमीटर का डिमांड किया गया है और चेस्ट का 80 से लेकर 85 सेंटीमीटर का डिमांड किया गया है। तो फीमेल का जो हाइट है 157 सेंटीमीटर का जो है डिमांड किया गया है। अगर मैं बात करूं हेड कांस्टेबल का वेटरिनरी का, तो इसमें जो 18 वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। इसका आप जो है देख लो 10+2 इंटरमीडिएट इसमें भी अब जिसमें एज की जो क्राइटेरिया है 18 to 25 है। फिजिकल स्टैंडर्ड जो एलिजिबिलिटी इसमें जो है हाइट आपका 165 सेंटीमीटर, चेस्ट जो है 76 से 80 सेंटीमीटर है। फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर का डिमांड किया गया है। कांस्टेबल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं तो यहीं से आ रहा है। तो इसमें अगर एज क्राइटेरिया बात करूँ तो इसमें 18 से 25 तक रखा गया है। इसमें एज रिलैक्सेशन पर एक्स्ट्रा आप नोटिफिकेशन रीडिंग कर लें, उसी के अकॉर्डिंग से आप फॉर्म फिल करें, वहाँ पे आपको सारा समझ में आ जाएगा। मैं इसका लिंक मैं अपने कमेंट बॉक्स एंड डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जाके डिटेल्स वगैरह भी दे सकते हैं और फॉर्म के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। अब बट यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन का कोई अथवा नहीं है और यहाँ पे जॉब लोकेशन ऑल ओवर इंडिया है। आप फॉर्म फिल करें तो आप नोटिफिकेशन रीडिंग करने के बाद ही फॉर्म फिल करें। तो इसमें जैसे कि यहाँ पे मैं लिंक प्रोवाइड कर दिया हूँ, यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसके डेफिनेटली वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे, वहाँ पे इसकी वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे और यहाँ से अप्लाई फॉर्म कर सकते हैं जो भी है, चाहे आपका जो हेड कांस्टेबल के लिए हो चाहे ग्रुप सी के लिए हो, तो यहाँ से आप प्रिंटिंग प्रेस के लिए यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं।
आप इसको देख लीजिएगा। और फिर आफ्टर that notification reading करना है तो क्लिक करके नोटिफिकेशन रीडिंग कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है तो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी विजिट कर सकते हैं। अगर हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ से भी टेलीग्राम हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, या तो टेलीग्राम में जाके अगर STH1 skills आप डाल के सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको जो है कई सारे जो है बेनिफिट मिलेंगे, जैसे कि आपको न्यू अपडेट के बारे में, नए नए कंटेंट के बारे में और कट ऑफ का पूरे एनालिसिस के बारे में, यानी कि बहुत सारे आपको जो है डेटा टेलीग्राम पे मिलते रहेंगे। तो सो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं इसका सारा लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जाके डिटेल्स वगैरह दे सकते हैं। तो आपके पास कोई भी इशू है, आप कोई भी जो है कमेंट है तो डेफिनेटली आप मैसेज ड्रॉप करना बिल्कुल ना भूलें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अगर हमारे चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम गाइस मिलते हैं नए कंटेंट नए अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.